हाँ जी बिटा हुन इस दिये ही पेज नंबर जड़ा अपना देखो 67 हो गया 68 पेज है जो तुम ही रिवीजन करनी है 69 पेज अभ्यास प्रशन प्रशन नंबर 1 समा कविता किस दी लिखी गई है उत्तर समा कविता पाईवील सिंग जी दी लिखी गई है प्रशन नंबर 2 समा कविता विच कवी ने किस्ता मानवी करन कीता है उत्तर समा कविता विच कवी ने समेधा मानवी करन कीता है प्रशन नम्बर तिन समे नू कौन अपने वास्विच करना चाहूंदा है उतर समे नू जीव रूपी आत्मा अपने वास्विच करना चाहूंदी है प्रशन नम्बर चार समे दी संबाल किंज करनी चाहिदी है उतर, समें दी संभाल नेक कम करके अते प्रभु दा सिम्रन करके करनी चाहिदी है प्रशन नमबर पंच, समा कविता विच पाई वीर सिंग जी ने की उपदेश दिता है उत्तर समा कविता विच पाई वीर सिंग जी ने मनुक नू समे नू व्यर्थ नागवा के प्रभु सिम्रन विच पिताउं दाव पदेश देता है बेटा यह तुछ सारे याद करने हैं अग यह हेठा देते प्रशन विजा थी आप हल करने पर क्योंकि तुहीं काई वार नहीं कर सकते इसकर कि मैं अबर्शन 6 विच मनुक नू आए उदेश देता है जी मेंकी पहले उपर दर्श आया समा कविता पाई विंर सिंग जी दी लिखी होई है इस विच मनुखनू की उदेश दिता गया है कि उसनू अपने चंगे करम करके चंगे कम्मा विच समा बिता के अपने समेनू सफला बनाऊना चाहिदा है माडे आता जडियां माडियां जडियां आता उना अपने तो दूर रखना चाहिदा है अते Eisen जड़े है, उन्हां तो परेह रहना चाहिदा है प्रॉशन नंभर सत, जीव रूपी आतमा किसनों परना चांदी सी? जीव रूपी आतमा समेनों परना चांदी सी पाई वीर सिंग ने दस्या है कि जीव रूपी आत्मा समेनू अपने मताबक चलोना चांदी है कि जे मैं कमा की समा रोक जे मेरी चाल दे मताबक चलिया रवे जदो मैं कमा आओ दो जड़ा समाओ अग्ये वदे पर एजेहा नहीं हुंदा क्योंकि समा ठहरना नहीं जान दा प्रिशन नमबर अट समा किस वहावांग अग्ये वद्दा गया है जिवेकी पहले विता उनुन समझा है एसे करके ए दोहरा है विच मी आ जड़ा है समा किस वहावावांग अग्ये वद्दा जानदा है यह उसी आप लिखना है अपने जडी तो प्रशन no.8 जिमें पहले भी मैं तो समझाया प्रशन no.6 तो लेके, प्रशन no.9 और फिर 10 तो लेके सारी एक्ससाइज जडीया एक तुसी आप लिखनी हैं जिवे मैं तुन समझाया, तुहीं सोन लेना है, और फिर तुसी ये नू आप लिखना है, प्रशन नमबर 9, समे नू केहडे काम करके सफला करना चाहिदा है, समे नू चंगे करम करके, तो अड़े केंदरी पाप बेटा, बहुत अच्छी प्रिके ना समझाया गया है, समे नू चंगे करम करके, पापतों दूर रहके, परमातमादी पक्ती करके, दूसरे ये नदा पला करके, चंगे करम करके, असी अपने समे नू सफल कर सकते हैं, प्रशन नमबर टेन, ये चला तोड़ा एड़ा पाग पेराग्राफ है काप टोटा, ये ओही है, एड़ा पाग, हो अजे समबाल समे नू कर सफल उड़नता जामता, ये ठेरन जाचना जानता, लंग ग्याना मुर्के आमता, मुर्दे नहीं है थे, मुर्के कर आएगा थे, प्रशन नमबर वानना है, एहे सतना किस कवी दियां लिखिया हो याहन, तुसी इना नू एक दो लाइन चे वुदा आणवास ते लेख सकते हो, कि इना सतना वीचे पाई वीर सिंग जी ने, मनुख नू जीव रूपी आत्मा नू समे दी संबाल वास ते क्या है, प्रशन नमबर दो, एहे सतना केड़ी कवता वीचों लईयां गया हन, ते एहे तो आड़ी किस पाठ पुस्तक वीच दरज है, ठीक है, तो एहे सतना जड़ी आँ, कवीता सा ड़ी जड़ी केड़ी है, समा, है ना, समा वीचों लईयां गया हन, ते केड़ी पाठ पुस्तक वीच द अगला प्रशन है समय नो किमें सफल बिताउना चाहिए चिमें की दुबारा एप्रेशन बार बार रपीटांदी है ठीक है? वह ओवली एक्सेसाइज दी सी एधर हैगा पर आंसर डीड़ा उत्तर दा सेम इकको सार समय नो किमें सफल गराँ चाहिए समय नो जी में पहले समझाया यहा व्याख्या नंबर दो बेच भी हैगा यह व्याख्या नंबर दो दाना हडा पैराग्राफ होदा ना इदी जड़ी व्याख्या किती यह एधर आंसर है पर फिर भी दोसी मोखी के रूप सौनलो मोखी मतला औरल समय नू सफल बिताओं लेई सानू चंगे करम करने चाहिए तरम करम पेच नाम लाना चाहिए परमातमा दा नाम लेना चाहिए किसे नू दोखनी देना चाहिए अते अपना अमानू उसारू बनाउना चाहिदा है पर आपके असी व्यार्थ वेच समा ना गवाई है ते हर काम समय मताबक करिए ते सड़ा समा लेड़ा अपने आपी सफल हो जानता है अगला प्रशन है पिटा कौन ठहरन दी जाच नहीं जानता असी कभीता विच पड़ेया ना समा ठहरन दी जाच नहीं जानता पर अहीं इको लाएंच नहीं लिखांगे कर टोका टे तो आडा उतर लेड़ा दो तीन लाएंच हो ज़ी ते ज्यादा वदिया है कौन ठहरन दी जाच नहीं जानता क्योंकि समा जडायो अपनी चले चलता है जीव रूपीया अपना उन्हु आपने सावना रखना चान दिया पर समा जड़ायों किसे दी नी सोनदा ओ दर्यादे तिक्खे वहाँ वांग अग्येनू निकल जानदा है